इमालेईना मान सरोवर्मा शुद्ध पानी भर्यूचे जर भर्यूचे तुलसीना मान सरोवर्मा एक सिद्ध संतनी वानी भर्यूचे इमालेईना मान सरोवर्मा मान स्नान करे तो शरीर नो मेल चारे शुद्धिय अनुभवे आमान सरोवर माजे श्नान करे एना मननो मेल अने कल्यूगनो मेल खनास्ति कलिमल रहित सुमंगल भागी सामलू छे कि हिमालई माजे मान सरोवर छे कि हंसो मूती नो चारो चरे न हंसो वेगा था तो इमालाई ना मान सरोवरे हंसो वेगा थाए और गो स्वामी जी नुझे हालतु चालतु जंदम मान सरोवर जे आने किनारे हंसो नहीं आदेशना परम हंसो वेगा थाए जीवन मुक्त ब्रह्म पर चरित सुनही तजी ध्यान को स्वामी जी अलेख्यू जीवन मुक्तिना अंतीम सौपा अनसुदी पहुंचेला महापुर्शो सहज ज्यान अवस्थामा पहुंची गएला संतो ज्यान ने एक बाजु मुकी अनराम कथाना गानमा डोलता था आप परमहंसोनु मान सरुबर्शाम शीवजी अम कहे तब कचुकाल मरालतनु धरितह किनह निवाल्श ए शीवा काग भुशन दीजी नी पासे मैं हंसनु रूप लईने गहा काल सुदी कथा सरवन करी तो आग गरंथने किनारे आदेशना परमहंसो एक था था यतले के आए आएक हालतु चालतु मान सरुबर जी नव दिवस सुदी परमयोगी राज संत्राम महराश्री नी कृपा थी आ मान सरुबर अने पुझ्य वर्तमान महंस्री रामदाजी महराश्री ना पुईन प्रयास थी संतो ना आश्रवाद थी आपने नव दिवस सुदी आ मान सरुब आपने दिये तिर्षा यात्रा मा तो सू करिये, एमा डूपकी मारे लोको, रोवर मा, कदाच कोई डूपकी न मारी सके, तो किनारे बेसी ने स्नान करे, घनानी तबियत एभी होई, कि स्नान करे, तबियत भगडे हुए, तो खाली चरणा मृत ले ले ले, डॉक्टर ने ना तो खाली सरोवर ना दर्षन करे ले, दर्षन थी पांच, पवित्र सवाई, अठलू आपने तिर्षा मा जीए तो करिये, आपने या नव दिवस्त सुदिया तुलसी नुमान सरोवर उतार्यू जे, आम नव दिवस्त मा जे डूपकी मार से, तो दन्य जे, पर कदाच आज राम्चरित मानस ना जे चार गात छे, गिनान, भक्ती, कर्म, ने, शरणा गती, एना पगतिया उपर वेसी ने, गात उपर वेसी ने नव दिवस्त नान करिये, खदाच ए उद्दाए के स्नान पन न करी शकाय विस्तिती होई, तो तुलसी नी थोड़ी चोपाई उनु चर सबोवर नू दर्शन करिये तिर्थ माथ, दर्शन एम अराम दर्बार ने जाकी करिया, दंडी का रहे ने मावी ने, आप रभू, जया कराम कथा होई, भगवत कथा होई, चा किर्थ और देवता को पधारता होई, पशरीरी महत्मा वो गुंता होई, आएक नियब जे, तो ए भूबी शक्ये, कदार दूब규 की नमारी शक्ये, चनान पर ना करिद्ध चरना मुठ नले शक्ये, औहिए दर्शन पर कदा़ ना करिद्अ करिये, तो एटलू तो जरूर करिये, कि जे कथा मा होई यह ने, एटका ऑः ने, अईतर तुनसिदाज जी आप जहा खत्राव ब आना चार घाट छे गिनान घात, कर्म घात, भक्ति घात और दीन ताश्रणागति नो घात गिनान ना घात उपर भगवान शीव जी बैसी और पार्वती ने कथा काहे ज़े कर्मनी भुमिकाओ पर याग्नवलक भरदवाज जी ने आकथा नू गान समड़ावेज और भक्ती नी भुमिकाओ पर पर्म भागवद भुशंडी जी खगपति गरूड ने आकथा द्वारा अरे कोई उपदेश आप पानो नथी, उपदेश सफ़र थयो पर नथी हाँ, एक वस्तु चोकस के तुलसी नी चोपाई यो द्वारा तमारा नमारा अरदय मा पड़ेलू जो सत्के खुलतू हशे तो एक जरूर सफर प्यागना शे मैं कि उपदेश आप पानो कोई सवाल नथी मैंने विदेश गयो तो कोई पूछू के तम सुकाम कथा कया करो, एक निएक वाद कया करवादी पाचल हेतू शूरू मैं करूँ के भाई, आमारू जीवन जह, मान से जम स्वास लेवो जुई है, जीववा माचे, एमारा मान नुगान हे एमारू जीवन थे इच्छता है मैंने करूँ के नहीं च्छता है का इक घेतू तो असे के, मैं करूँ एक कथा पूरी था है पची, एक कथा सामबली ने, समाज नो एक विविशंग, जो राम सुधी पहुँची जतो होई, एक कथा पूरी थे हा पची, समाज ना एक पुम्भकर्णनी जो इच्छता है के जो आएक सफल थे हांनी तो आज संतनी भूमी पर वीर पुरुष्णी भूमी पर, नव दिवस्थी बैसी ने, मारें तमारे रामाइन नी चोपायवन नो गान करी इसु आपने, साथे हाने नव दिवस्थी आपना जीवन नो धर्शन करी शो प्रगवान ने कार्षना करिए कि नव दिवस पच्छी हमें कहीं की बदला ही नहीं थी उभा थी हमें पलाथी वारी ने बैठा हो ये तो हमारा जीवन मा उभा थी ये नव दिवस पच्छी हमें उभेला हो ये तो नव दिवस पच्छी में चालता से ये अमें चालता हो ये तो नव दिवस पछिये में दोड़िये अजे कथाओ द्वारा संतोना प्रवचनों द्वारा मानव थोड़ोग भरायोज अन्ति थी छिला दस वरसमा तमें जोसो तो ख्यालाव से कथा तरफ लोकों नी गणी रूची हो थी अने खाजकरीन युवान वर्ग नहीं तर तो कथा ये तले आपने जया मुटवाग भागवज जी नी कथा थती अनी पन पित्रू अनी पाचा त्रण जना बेठा ये ने एक वाच्वावाल होग त्रण मा एक जन फरज्य अभ्यासू पड़ें बे विवाई विला मा थी कोई आगया होई अभी परिष्ठी पियती अवे कथा मा एक नवी करांती एक नव सरवरात देखाई जे एक सारी निशानी लोकों कई बढ़ाई जे लोकों ने उलागे जे के भगवत कथा ना श्रवण थी मानत तै बदलाए सतत कथा सामड़ोड जे कथा केतू होई जेतलो समय मले भगवत कथा नुश्रवण करू तुल सिदाज जी कहुँचे संत दरफ अरु हरी कथा तुलसी दुरलब दो कल्यूग नी अंदर संतनु दर्शन अने परमात्मानी कथा दुरलब जे तमे अपने गामड़ा मारे ना राज समझी शक्किया नौलियो अने स्टाप हाँ बन्य ने वेर होई यह अमेशा लड़ता होई नहीं तरह न कहीं नात थी सबंध नथी जूदी नात ना छे नोलियो छे वीश्वगर नो प्राणी छे साप छे वीश्वावू प्राणी छे छता यह बन्य ने बहुत अकरार थे आगए साप नोलियाने करड़े डऊशदे शता नोलियो मरतो न थी साप नमारी नात जैने आपना गामराना खेत्रों मा अपने गामराना लोको एटले समझी शेक्ट के नौडियों ने सापनी लड़ाई जोई यहनो कारण शुझे तेला मा वीश बर्यू छे पेलो वीश हीन छे साप एक मोटो कार से साक्षाद तेलो विचारो सामन शता नौडियों विजय ही थाई जेनू कारण नौडियों हमेशा जिया रहे जे नौडियानी एक खुबी जे यह नौड वेल करीने एक वेल आवे जे वनस्पति यहनो गिनाता जे साप एने करड़े एक लए इसी दो भागे और पेली नौड वेल ने सुंगिया वे इस सुंगिया वे एक विश कारगत सफल न थे और पास वो युद्धे चड़े और पेलो साप एने दौश दे और नौड वेल सुंगिया वे विश जतु रहे एम पहलो करड़ा करे, पहला नू वीश सुंघया करे, अटले उतर्या करे, अन्य प्रणा में छिल्ले सापने खराश करे, एम संसार नो साप मनें तम ने करड़ेलो, वारु वार दौश देछे, अन्य आक कथाओ इनौल वेल छे, जयरे समय मरे चैर सुंघया करो, संतनों संग ने भगवत कथा ए नोडवेल छे जो संसार उपर विजयी छवुँ होई संसार मां तर्पाशिखी जवुँ होई तो कलियुग मां साधन छे हरी नाम हरी कथा संतों नी संगती सिधान साधा आ मारगोष कलियुग ना हगवत कथा श्रबन करो हरी नामनों जितलों बने एकलों गधारे जब करो अने संतों ना संगमा रहो आविश उतारवा माते नी कलियुग नी व्यवस्था ज़ तो इभी पवित्र कथा नव दिवस्थ दियापने अहीं गाईशू ठलुश रवन करीशू जीवन खबर नथी क्यारे पुरू थाए जितलों जल्दी सत्यने मारगे चड़ी जवाए जितलों आपना हित्माज अन ते थी आकाथाने माध्यम बनावी ने आज थी आपने राम याद्थानों आरम करीए संसार मा बधु याद करीऊ होसे और जो राम भुलाए होसे जीवन माँ कशूई मेलगू नथी और बाके नू भले कई न मेलगू होसे और जो एक राम मली गए होसे अपसी जीवन माँ कशूई मेलगू वानू बाकी रहतू नभी ए अर्थमाँ अपने कथाने आगल लईए दो मिनित किर्टन करें रामना बिसार बंदे रामना बिसार बंदे रामना सब गाएए राम ना बिसार बंदे राम ना बिसार बंदे राम ना बिसार भाव से राग को समझ कर भीतर से गाईयों सब गाईयों जहां भी आप बैठे हैं प्रभु नाम ली दिए राम ना बिसार बंदे राम ना बिसार बंदे राम ना बिसार बंदे राम ना बिसार बंदे रामना बिसार बंदे भूले राही सुनते जाना जूठे जग में क्या भर माना भूले राही सुनते जाना जूठे जग में क्या भर माना भूले राही सुनते जाना जूठे जग में क्या भर्माना भूले राही सुनते जूठे जग में क्या भर्माना जीवन के दिन चार बंदे जीवन के दिन चार बंदे जीवन के दिन चार बंदे जीवन के दिन बंदे रामना भिसार बंदे रामना विसार बंदे रामना विसार बंदे मंगल भवन अमंगल हारी द्रवव सोदशरत अजिर बिहारी मंगल भवन अमंगल हारी द्रवव सोदशरत अजिर बिहारी मंगल भवन अमंगल हारी द्रवव सोदशरत अजिर बिहारी क्रूपा करो गूरू देव किनाई जै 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 हनु मान गुसाई क्रूपा करो गूरू देव किनाई जै जै हनु मान गुसाई साधू संत के तुम रख वारे असुर नी कंदन राम दुलारे साधू संत के तुम रख वारे असुर नी कंदन राम दुलारे साधू संत के तुम रख वारे असुर नी कंदन राम दुलारे साधू संत के तुम रख वारे असुर नी कंदन राम दुलारे रे सीता राम चरन रती मोरे अनुदीन बढ़ हूँ अनुग्रह तोरे सीता राम चरन रती मोरे अनुदीन बढ़ हूँ अनुग्रह तोरे राम चरन बारिज जब देखो राम चरन बारिज जब बड़ी सुन्दर चोपाईया है तुलसिदास जी की भाव से गायों राम चरन बारिज जब देखो तब नीज जनम सुफल कर लेखो राम चरन बारिज जब देखो तब नीज जनम सुफल कर लेखो श्री राम चरन बारिज जब देखो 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 Shri Krishna Govind Hare Murare He Nath Nara Sudeva Shri Krishna Govind Hare Murare He Nath Nara Yanva Sudeva Shri Krishna Govind Hare Shri Krishna Govind Hare He Nath Nara Jai Va Shri Ram Jai Ram Jai Jai Rama Shri Ram Jai Ram Jai Jai Rama Shri Ram Jai Jai Rama Shri Ram Jai Ram Jai Jai Rama Maa Ramana Visarbande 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 और रसीले बागों में फूल खिलते नवीने नित्य रंगीले और रसीले बागों में फूल खिलते और रसीले मत कर इनसे प्यार बंदे मत कर इनसे प्यार बंदे रामना बिसार बंदे रामना बिसार बंदे श्री राम जे राम जे रामना बिसार बंदे रामना बंदे रामना बिसार बंदे रामना बिसार बंदे रामना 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 स्री राम, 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 स्री रा एजे राम, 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 Rama, śrī ram, dē rām, dē dē rām, śrī ram, dē rām, dē dē rām, śrī rām, dē rām. श्री राम जे राम जे जे, रामा श्री राम जे जे, रामा श्री राम जे जे, रामा श्री राम जे जे, वरना नाम अर्थ संगा नाम, अरसा नाम छंड सामती, मंगला नाम चकरता रव। वंदेवानी विनाशेको गनेश्चियने सरस्पतिनी वंदना करीने आजनु प्रवचन पूरू करूशू रोजना नेव ब्रमाने सवारनु प्रवचन बराबर नव आगे शरुथासे नई मीत तो कल सुबह नव बजे बिल्कुल समय सर फरी मलीशू बड़े भाव और प्यार से बोदिये बुलुराम चंड्र भगवान की श्रिबाल कृष्ण लाल की सद गुरू देवकी ओम नमः पार्वते आरार महारे शरित्मानस नू प्रथम स्वपान बालकाण बालकाण नू प्रारम पुर्ष्वामी जी एक करे उत्यारे मंगला चरण मा सात मंत्रों लख्या जे अनेक संतों नू आना उपर अभिप्राई है के राम कथा नू आरम करे उत्यारे गो स्वामी जी एक प्रथम कांड़ना मंगला चरण मा सातज मंत्र शुकान लख्या जुदा जुदा अभिप्राई उ संतों याप्याज है के सातनों आकड़ों तुलसीने के मदारे पसंद पड़े पहलु कारण तो एह होई शके के राम चरित मानस मा कांड़ सात अन्ते थी शरुवात मा सात मंत्रों लखी ने एक-एक मंत्र द्वारा एक-एक कांड़नू प्रतिनिधित्व करायू अथ्वातो आप मंत्र लख्वानी पाच्वड एक हेतु एपन के राम चरित मानस एक हे वो ग्रंट छे के अठ्वारी आना साथ दिवस माधी कोई पनदीव से यहनो आरंब करी शकाए यहना माटे कोई अमुकत दिवस अमुकत पेलू तदेव लगनम सुदिनम तदेव अथ्वातो तुलसिदास जी जे चोपाई ओ लखी है यह तमाम संगीत अग्यो यह संगीत ना ज्याता हो यह स्विकारी उचे अने यह हकिकत चे के गुश्वामी जी ने चोपाई तेथी पन सात मंत्र होई शके एक कारण यह पन छे के अपने त्या मुख्य दस अवतार हो यह मानू जे राम चरित्र यानि राम अवतार ए दस अवतार नी गनत्री मा सात्म अवतार छे अन तेथी सातमा उतारनू चरित्र दाती वक्ते गोश्वामी जीने सातनो आकड़ो गधारे रूचियो होशें इम पने एक मानवाने कारण जो तीश शास्त्रनी द्रश्टी है भगवान राम जीनी राशी पन सातमी आवे अने कारणों संतो बतावे मुलवात पात मंत्रो प्रारंभमा लख्याज अपेक्षा रखाती हती के कजार कथानो आरंभ राम शब्द थी थाशे और तुलसी दाश जीए कथानो आरंभ वर्ण शब्द थी करो आने कथानी समाप्ती मानव शब्द थी करीचे एक मोटी द्रश्टी छे तुलसीजी नी मालकांड नो बिलकुल प्रथम शब्द वर्ण छे आने उत्तरकांड नो अंतीम शब्द मानव छे वर्ण ने मानव आ बेश शब्दों नी वच्चे आखुर आमचरित मानव समुक्यों छे एनि पाचलाखी एक द्रश्टी रही है तुलसीजीना समय मापन वैश्णवों नो शैवों नो वर्णाश्रमियों नो एक मुट्टो संगर्शत वाच्थी 400 वर्ष पहला तुलसीजीना ग्रंथे एक में गई कालेपन करू थे हैं सेतुन उकाम करू थे उस्वामी जीने हम लागिए उसे कि बनवा जोग से ताले कडाच बरामनों अएम कहशे कि राम कता उपर हमारो ज़दिकार तो तुलसी कहाए नहीं क्षत्री ओकदाच हैं कैसे कि राम हमारा कुडमा जनमे आता क्षत्री वह उश्मायगा आता इतले हमारो दिका वस्वामी जी कहे नहीं वईश्यो कदाच हैं कैसे कि राम पारायन आयो जनौमे करिये जी पैसा आमे खर्चिये जी इतले राम कऴा उप्ड एमारो दीकार तुलसी कह नहीं शुद्रो कदाज कल एम कह एके राम वदारे मदारे भीलोनी साथे रहा था इतले राम कथा उपर एमारो दीकार अभी वर्णा शर्मनी कोई तकरार भविश्मा उद्पन न था इतले गुर्ष्वामी जी करूँ के प्रथम वर्ण अने अंतम मानव शब्द लखी ने तुलसी जी एम के वा मांगे के मारी राम कथा नो वर्ण केवल मानव से जे पुतानी जातने मानव के अवड़ा हुआ मांगतो होई जे पुतानी जातने मानव गनतो होई ये भी प्रत्येक व्यक्ति ने आग्रंथ नो अधिकार पची आदेश मारेयत होई तो भले विदेश मारेयत होई तो भले गम्नेते मानस होई तो समग्र मानव जातनो आग्रंथ चे वरणाश्रमनी तक्रार उत्पन न थाई इतला माटे वरण शब्द थी आरम से पिजा अर्थ मा उपनिशद में भासा मा कहिए तो अवरण परमात मा मानव वरण मा प्रगर थया इतले तुलसी नू उदगाटन वरण शब्द थी थया जैने उपनिशद कारो अवरण कावे जे ए प्रभू वरणीत थया यानि मानव रूप मा प्रगर या इतला माटे पन वरण शब्द थी कारण गम्मेते होई पन परथम मंत्र नी अंदर तुलसी दाश जी ये गणपती अने सरस्वती निश्थूती करी वरणा नाम अर्थ संगानाम अलसानाम छंद सामपी मंगला नाम चकरतारो वंदे वानी विनायको वानी अने विनायक ना चरण कमलमा वंदन करीने कथानो आरम थाईजे विजा मंत्रमा शीवने पारवती निस्थूती भवानी शंकरो वंदे शरद्धा विश्वास रूपिनो या भ्याम विनान पस्यंते सिद्धाहा स्वांतस्थमिश्वरा शीव ने भवानी नी स्तूति करता गो स्वामी जी कहुँ कि शंकर भगवान ये विश्वासनों स्वरूप छे अने पारवती ये श्रब्धानों स्वरूप छे श्रद्धाने विश्वासनू जोडान मानसना जीवनमा न थाए तो गुर्स्वामी जी पतानो मत जाहर करे जे के योगियों ने पन रदैमा बैठेलो ब्रह्म देखाई ने रदैमा विराजीत ब्रह्मने पामवा माते श्रद्धानु कन्यादान विश्वासना आथमा थवू जुए विश्वास ए शीव छे श्रद्धा ए पारवती छे ए जम दंपती छे जेना जीवनमा श्रद्धान विश्वासनो सुभग समनवई थाए ए मानव प्रभुने पामिशके तो शरद्दान विश्वासना प्रतीक समा शीव पारवतीनी बंदना करी शंकर स्वरूप समग्र जगतना जे त्रिभुवन गुरु गणवा माया जे जेना ललाट मा वक्र चंद्र सोहे जे ते परमातमानी स्थूती करी समसारने उटपन करनार पालन करनार लई करनार सर्व जगतनू शिरय करनार आध्य शक्ती परामबा जगजननी स्थूती करी जेने जाने वगर जगतनी भ्रांतियों सतत्मानवी ने साची लागया करे है ए परम प्रकाश रुप परमातम तत्वनी स्थूती करी राम जी राम तत्वनी स्थूती करी अने आम बंदना करता करता तुलसिदाज जी नी आ कथानों जे मुख्य हे तूशे जे आपने गई काले थोड़ो पर्ष करे हो तो कि तुलसिदाज जी ने मलागू के कान के गोष्वामी जी ना पहला सेकडो रामायन लखाया आदेश मां तुलसिदाज जी तो जी 400 वर्ष पहला लखे वागरण एना पहला तो कितला रामायन लखाया छेक शंकर भगवान थी शरुवात थेए तो आज सुधी मा कितला रामायन रचाया तुलसिदाज जी ने थेएँ के वुँ एक रामायन आमा उमेरू तो मारे सुन लगू के वान वामा पर छताय मैंने स्पश्टता करी के वुँ जे राम कथा लखी रहो जू एमा वेद, पुरान, शास्त्र, उपनिशद एबधाना मत छे एबधानी सम्मती वारो आगरंट छे पर थोड़ूक तुलसिदाज जी करू थोड़ूक गोश्वामी जी कहे मने जी लागियू मारा मनमाथी जी प्रग्टिव एउपर मैं आमा लख्यू जे एटले वेद, शास्त्र नी सम्मती वारो तो आगरंट छे पर उपरा आगरंट नी अंदर तुलसिदाज जी संत मत मुक्यो जे अन एक मोटू काम करूए अपने एम कहिए बुमों पाड़िये प्रचार करिये के वेद बजाए स्विकार वो जुई है एमे वेदना सिद्धान तो विश्व मानव जात माटे जे एमा कोई नान कही शगे पर विधर्मी विजाधर्मना लोकों ना पार से पुर्वग्राथी पण केशे का में वेदने नथी स्विकारता वेद मत सर्व मानने थसे के क्या में क्यो मुश्किल जे थो जुई है काण के अमने मानव जातनी वात करी है पन कदा अच कोई पुर्वग्राथी पण ना काए का में वेदने नथी मानता तो युँ बनवा संभव पन संत मत नो इनकार कोण कर संत तो सरवकाली कोई है येने कोई भाषा वर्ण देश अनु कोई बंधने ने लागू परतू नथी अनु ते थी रामचरित मानस मा संत मत मुकवा मायो जे अनि ये बद्धानी पाचलनो एतु गोश्वामी जी काई स्वांतह सुखाई तुलसी रगुनाथ गाथा भाषा निबंध मतिमन जुलमात नौती केवल एकज द्रश्टी तुलसी जी काई आ गरंचनी रचना पाचल मारा अंतह करनने सुख पराप्त थाए आपने पर आ कथा बोलवानी अंतह करनना सुख माटे ने सामडवानी पर अंतह करनना सुख माटे ए द्रश्टी राखिन कथा मागल वदी है तुनाना पुरान निगमागम सम्मतम यद रामायने निगदितम कवचिदन्य तोपी स्वांतह सुखाय तुलसी रगुनात गाथा भाशा निबंदमति मंजुल मातना उती अनपची गई काले में करूतें कि सम्मस्कुरुतना आतला महान विद्वान होआ चतां तुलसी रगुनात जी एकदम सीधी ने सरल भाशामा आग्रंथनी रचना शरू करी एकदम हिंदी भाशामा प्रादेशीत भाशामा शरु आत्मा पांच सो रठा लग्या जो सुमिरत सिध्धि होगी गननायक करिबर बदन करवयनु ग्रह सोई बुद्धिरासि शुभगुन सदन मूक होगी बाचाल पंगुचदे गिरिबर गहन सवक्रतम स्वरठामा गनेश जीनी वंदनाशी जनू स्मर्ण मात्र करवाथी सिध्धि प्राप्त थाए रामभक्ती नी सिध्धि मणे इवाहे करिवर वदन तम्य माराव उपर अनुग्रह करो जहनी कृपा थी मूंगो बोले लंग्रो परवत उलंगे मुकम करोती बाचालम मूक हो ही बाचाल के वाहे प्रभु तम्य माराव उपर नया करो तुलसी दाज जी नी द्रश्टी मा मूंगो बोलतो था इतले मूंगो बोले ये तो प्रभु करीश चके पर तुलसी जी एम माने जी कि प्रभु तारीक रुपा न था ये त्यासुदी माराज जी वो स्वार थी मानस परमार थी भाशा बोलतो नहीं थाई शे अन्य जासु प्रमात्मा कृपा करें लंगडो पर्वत वलंगे अमा कोई अशक्य नथीज, पन इश्वरनी कृपानो आटलो संकुचित अर्थ तुलसीना शास्त्रमान थी। प्रभू तारी कृपा थाई कारे लंगडो पर्वत वलंगे अनो अर्थ ए के तारी जारे अमारा उपर कृपा थासे कारे अमारा जिवो पंगु जीव वात वात मा रड़ी पड़तो जीव वात वात मा बेसी जतो मानत थोड़ी की विपत्ति आवे तो अकड़ा उठतो हूँ तुलसी का है मारा जीवन मा गम्मे तटला परवत जेवड़ा दूखवाव से तो उएने पोडंगी शकेश, उएने पार करीज़ेश, आप मारा उपरदया करें, त्रिजो सोर्थो नील सरोरुह शाम, तरुन अरुन, बारिजनयन, करहु समम उरधाम, सदाक्षीर सागर शयन जे मं तरिजा सुरथा मा स्थुती छे लक्षमि नारायन भगवानने के आप जे म क्षीर सागर माँ शेयन करो जोन कायम मारा रदै माँ आप निवास करो लक्षमि नारायन नी प्रार्था चोथो सुरथ कुंद इंदु समदेग कुमार मन करुना अयन कामदेवने बालनार उमारमन शीव औने पारवती निस्तुति चोथा सोर्थामा करता करूँ करहु कृपा मरदन मयन तमें मारा उपर कृपा करो औने पांच मा सोर्थामा गुरु वन्दना अगलना विदा देवताओने कोईने करुपा करो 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 कोईने क कमल मा तुलसिदास जी प्रणाम करे। पव सरस्ष और ठो उस पर जड़ा ध्यान दे आप वंदाउं गुरुपद कंज गुरुना चरण कमल ने नमस्कार करूज। बे वस्तु लगी गुरुना चरण एक कमल ज़। अने गुरुनी वानी यानी एना शब्दो ए सुरियनी किर समान होई अने जेना चरण जेना पगला कमल समान होई मतलब जेनी वानी प्रमाने पगला उपरता होई। शब्द प्रमाने जे मान जीवतो होई। नहीं तर संसार में आपने जोईए जी है कि शब्दो तो घणानी पासे सुरियनी किरनों समान होई। पर पगला कमल जिवा निसंग न थी। जेनू आत्रन कमल ना जेव निरलफ अस्प्रुष्य होई। अने जेनी वानी तेजस्पी होई। एक गुरु पद्वीन शोभावी शक्या। अने प्रश्ण जगत पेंदर जिश्पी होई। जीवन जीववानों से। कोई ये बहुत सरस्मुक्तक लख्यू गुजराति मां। के नथी दीठी कदी भूखने छताए भूख पर बोले। कोई दीवस एक तंक भूख्यो न रहोए। अने इस सभावरीन दोट कलागसूरी भूख उपर भाशन आपे। तो इस भाशन नी समाज में शू ज़रूगी। भूख ना आकर आपे। गरी भी ना आकर आपे। गम्ने चिपलू बोले। शू अर्फ समाज में शू उपियोगी। नथी दीठी कदी भूखने। अने छताए भूख पर बोले। अनीती मैं भर्यूँ जीवन अने सभामा पाच्व नीती पर बोले। अक्षू जीवन अनीती मा डूबे लोई। अने निवेदन नीती नो करतो है। नथी दीठी तदी भूखने। छताए भूख पर बोले। अनीती मैं भर्यूँ जीवन सभामा नीती पर बोले। पराई नारी ने देखी। नयन जैना आम तेम डोले। अने सभामत देव भो थाईने पाछो ब्रमचरिय पर बोले। इस शब्दों नी शूँ जरूर समाज था। इर्शा मद अने ममता लोभमा पांगड़ो थाईने। व्यासनी गादी पर जैने पछी ये भक्ती पर बोले। क्यों अर्थ आचरान जैनू कमल ना जैव। अने वानी जैनी सुरिय ना किरन समाज। जै मा साधकना रड़य ना मोह अंदकार ने तोड़ी शके। तेवा गुरुदेव ना चरन कमल मा जै साधकना माते भले मनुष्य आकार मा होई पन साक्षात। अरी स्वरूप छेम कईने वो स्वामी जीए गुरु वंदनाथी कथानो आरम करे। रामचरित मानस नी प्रसम चौपाई नूगान करिये। तेपहला अपने पन कथाना प्रारममा एक बार अपने अपने गुरु महराज को भाव और श्रद्धा से वंदन करे। गुरूर ब्रह्मा, गुरूर विष्णो, गुरूर देवो महेश्वरा, गुरूर साक्षा, परम ब्रह्मा, तस्मेश्री गुरुवे नमह। अखंड मंद लाकारं व्याक्तं ये, चरं तद्पडं दर्शितं ये नम्